ओम शांति। आज का हमारा विषय है ब्रह्मा बाप के कदम पर कदम। प्यारे बाबा हर ब्राह्मण के जन्म के समय ही उसके मस्तक पर विजय का तिलक लगा करके तिलकधारी बना देते हैं, पवित्रता का महामंत्र दे करके लाइट का ताजधारी बना देते हैं और विश्व कल्याण की जिम्मेवारी दे करके विश्व कल्याण करने का ताज भी पहना देते हैं। अपने दिल तख्त पर विराजमान कर लेते हैं। तो हर बच्चा जन्मते ही तिलकधारी, ताजधारी और तख्तधारी होने का भाग्य प्राप्त कर लेता है। इतने भाग्यवान हैं डायरेक्ट भगवान के द्वारा दिव्य जन्म लेने वाले बच्चे। बाबा कहते हैं कि मैं हर एक बच्चे के मस्तक पर चमकता हुआ सितारा देखता हूँ, लेकिन चमकते चमकते सितारे की चमक कम क्यों हो जाती है? उसका कारण तो आप बच्चे भी जानते हो। अगर किसी बच्चे से पूछा जाए कि आपका लक्ष्य क्या है, तो सब यही कहेंगे कि हम सूर्यवंशी बनेंगे, हम श्री लक्ष्मी श्री नारायण बनेंगे। बाबा कहते हैं लक्ष्य इतना ऊंचा कि कोई चंद्रवंशी सीताराम भी बनना नहीं चाहता है। लेकिन अगर लक्ष्य नंबर वन है तो लक्षण भी तो नंबर वन होने चाहिए ना। सूर्यवंशी अर्थात सदा एकरस और विजय। सूर्य की कलाएं घटती बढ़ती नहीं है, उदय और अस्त होता है, लेकिन चंद्रमा की तरह से कलाएं कम नहीं होती हैं। चंद्रवंशी अर्थात क्षत्रिय, क्षत्रिय की कभी जीत होती है, कभी हार होती है, कभी सफलता मूर्त होती हैं, कभी मेहनत मूर्त होती हैं, और कलाएं तो घटती ही रहती हैं। फिर बच्चे कहते हैं कि हमें बाप समान बनना है, तो बाबा कहते हैं बाप तो सदा सहज विजय स्वरूप है।
अगर आप बच्चे सहज विजय स्वरूप नहीं बनेंगे तो नंबर वन बनेंगे या नंबर वार बनेंगे? नंबर वन बनना है तो फॉलो फादर। सहज तरीका है, बाप के कदम पर कदम रखते जाओ। कदम पर कदम रखना कोई मुश्किल नहीं होता है, कोई नया रास्ता थोड़े ढूंढना है, नया रास्ता थोड़े बनाना है। बाप के कदमों के निशान देखो और उनके ऊपर कदम रखते चलो। इसलिए कोई भी कर्म करने से पहले अपने आप से पूछो कि क्या मेरा ये संकल्प ब्रह्मा बाप के संकल्प के समान है? क्या मेरा ये बोल ब्रह्मा बाप के बोल के समान है? क्या मेरा ये कर्म ब्रह्मा बाप के कर्म के समान है? अगर आपको लगता है कि हाँ समान है तो करो, अगर लगता है कि समान नहीं है तो उसको नहीं करो। अगर आप ब्रह्मा बाबा के कदम पर कदम रखेंगे तो दो फायदे होंगे। एक फायदा तो ये होगा कि पुरुषार्थ बहुत सहज हो जाएगा, और दूसरा फायदा ये होगा कि मंजिल बहुत नज़दीक अनुभव होगी। बाबा कहते हैं ब्रह्मा बाबा वतन में बैठे आप बच्चों का इंतजार कर रहे हैं कि कब मेरे बच्चे अव्यक्त फरिश्ता रूप धारण करके मेरे पास आ जाए। ब्रह्मा बाबा के आह्वान का मीठा मीठा गीत है, आओ बच्चे आओ बच्चे जल्दी जल्दी आओ। तो आप इस गीत को सुनो, इस गीत को कैच करो। पर ब्रह्मा बाबा ये भी कहते हैं कि बच्चों के मन में क्या होगा, कैसे होगा, कब होगा, ये प्रश्न अधिक हैं और संपन्न और संपूर्ण स्थिति धारण करके अव्यक्त फरिश्ता बनके वतन में आने की गति तीव्र करें, ये संकल्प कम है। तो बाबा ने कहा कि आपका लक्ष्य क्या है, क्यों क्या करना आपका लक्ष्य है, क्या होगा, कैसे होगा, इसका अनुमान लगाना आपका लक्ष्य है या संपन्न और संपूर्ण फरिश्ता बनना आपका लक्ष्य है। अगर प्रकृति अनेक रंग दिखाने लग जाए तो क्या आप फरिश्ता बन करके प्रकृति के उस चंगुल से अलग रह पाएंगे? इतनी शक्ति आपने एकत्रित कर ली है।
अगर कोई हलचल हो जाए तो आप प्रकृति पति अपनी सीट पर सहजता से सेट हो जाएंगे या डोलायमान होंगे? बाबा ने कहा कि जो भी कुछ होगा उन नज़ारों के समाचार सुनने में अपना समय नहीं लगाना है, लेकिन जैसे बादल आते हैं और चले जाते हैं, ऐसे बातों को बादलों की तरह से पास करते चले जाना है। फिर बाबा ने कहा कि बाबा तो चाहते हैं कि बच्चे व्यक्त में रहते हुए जल्दी जल्दी अव्यक्त हो जाए। बच्चे कहते हैं बाबा आप तो अव्यक्त हो गए ना, तो आप अपनी तरह हमें भी बना लीजिए, हमें भी वतन में बुला लीजिए। तो बाबा कहते हैं वतन में बुला तो लूं, लेकिन पहले ये बताओ कि मैंने जो जिम्मेवारी का ताज पहनाया था, विश्व सेवा की जो जिम्मेवारी दी थी, वो पूरी कर ली क्या? ब्रह्मा बाबा वतन में इसलिए आ गए क्योंकि बंधन मुक्त होकर के सेवा की गति को तीव्र करना था, और उसका प्रत्यक्ष फल देख भी रहे हैं। देश में विदेश में सेवा की कितनी धूम मची है। अव्यक्त रूप में बाबा ने कितने बच्चों को टच किया, संकल्पों से कितने बच्चों को नया जीवन दिया, और अभी भी बाबा की ये सेवा जारी है। तो वतन में बैठ करके सकाश के द्वारा सेवा करना, ये पार्ट केवल एक ब्रह्मा बाबा का है। पर सतयुग में विश्व का राज्य भाग्य प्राप्त करना ये केवल ब्रह्मा बाबा का नहीं है, ये साथ में बच्चों का भी है। इसलिए साकार में बाबा ने बच्चों को निमित्त बनाया। और अब बच्चों को दो काम करने हैं। एक तो तीव्र गति से जो रही हुई सेवा है उसको संपूर्ण करना है, और दूसरा तीव्र गति से अपने आप को भी संपन्न बनाना है। बाबा ने पूछा क्या आप संपन्न बन गए, क्या आप तैयार हैं? बाबा डायरेक्शन दे, घंटी बजाए, ऑर्डर करे, फिर ये मत कहना कि यहाँ वहाँ थोड़ा सा काम बाकी है उसको कर लूँ। न ऑफिस याद आए, न खटिया याद आए, न अलमारी याद आए, न कमरा याद आए। ये भी नहीं कहना कि दो दिन का समय मिल जाए तो एक काम पूरा कराऊं। नहीं, ऑर्डर इज ऑर्डर.
मेरे बिना पीछे क्या होगा, पता नहीं चलेगा कि नहीं चलेगा, ये संकल्प भी व्यर्थ संकल्प। जब ब्रह्मा बाबा ट्रांसफर हुए तो उन्होंने सोचा क्या कि मेरे बिना क्या होगा, चलेगा कि नहीं चलेगा, एक डायरेक्शन तो दे दूं। स्थिति से डायरेक्शन दिया, लेकिन मुख से बाबा ने कोई डायरेक्शन नहीं दिया। तो बच्चों तैयार हो, ऑर्डर करी, ऑर्डर किया और ये चला। इसको कहते हैं मुक्त फरिश्ता। ऑर्डर कभी पूछ कर नहीं किया जाता, ऑर्डर की कोई डेट फिक्स नहीं होती, ऑर्डर तो अचानक होता है। फिर ये ख्याल ना आए कि मेरा सेंटर, मेरा जिज्ञासु, मेरी अलमारी, मेरा एरिया, जो सच्चे विश्व कल्याणकारी हैं उनकी एरिया की कोई हद नहीं होती है, वो तो बेहद के होते हैं। ये भी मेरा मेरा का देह अभिमान है। दो चीजें होती हैं, एक होता है देह भान, वो तो हल्का होता है, और दूसरा है देह अभिमान, ये बहुत सूक्ष्म है। मेरी विशेषता, मेरा गुण, मेरा सेंटर, ये मेरा मेरा करना देह अभिमान है। और ये देह अभिमान कभी भी संपन्न बनने नहीं देगा। इसलिए कहा जाता है फरिश्ता अर्थात देह भान से भी मुक्त, देह अभिमान से भी मुक्त और सब मेरेपन के बंधनों से भी मुक्त। फिर बाबा ने कहा कि प्रकृति तो तैयार बैठी है, ताली बजाई, प्रकृति तो इंतजार कर रही है कि कब मेरे मालिक मुझे ऑर्डर दें और मैं अपना झाड़ू चलाऊं। लेकिन बाबा कहते हैं कम से कम 108 तो तैयार हो जाएं। विजयी आत्माएं, विजय माला में आने वाली आत्माएं तो तैयार हो जाएं। पहली माला है 108 की, दूसरी है 16,108 और तीसरी है 9 लाख। बाबा ने कहा अगर पहली और दूसरी माला तैयार हो जाए तो तीसरी माला को बनते बिल्कुल देर नहीं लगेगी। बाबा ने कहा निमित्त बनना ये भी बहुत बड़ा भाग्य है, क्योंकि निमित्त आत्मा पर सबकी नजर रहती है ना, तो उसका अपने आप पर अटेंशन बहुत रहता है, वो अपने पुरुषार्थ में बहुत एक्टिव और अलर्ट रहता है। जैसे कोई मंच पे बैठता है तो कितना एक्टिव होके बैठता है, अलर्ट होके बैठता है कि सब लोग मुझे देख रहे हैं। तो निमित्त बनना अर्थात एक तरह से विश्व मंच पर बैठना, हजारों आत्माएं उसे देखती हैं और जो आत्मा निमित्त भाव से एक्यूरेट कर्म करती है उसको सबकी दुआएं मिलती हैं और सबका सहयोग भी मिलता है। बाबा ने कहा, एक तो व्यर्थ और दूसरा नेगेटिव, ये दो बातें बच्चों के पुरुषार्थ में बहुत बड़ी बाधक है। उसने ऐसा किया तब ऐसा हुआ, उसने ऐसा बोला तब ऐसा हुआ। बाबा ने कहा, दूसरों को देखते ही क्यों हो, अपने भीतर झांक करके देखो कि मेरा दृष्टिकोण सही था, मेरी चिंतन की धारा सही थी, मेरे विचार ठीक थे। अगर आप पटरी पर हैं, आपके विचार श्रीमत के पट्टे पर हैं, तो किसी ने कुछ भी किया उसमें आपका क्या जाता है। इसलिए व्यर्थ और नेगेटिव से अपने को छुड़ा करके अपने आप को बार-बार देखो, दूसरों की तरफ उंगली नहीं करो, अपने को सुधारो। ओम शांति।